हमारा एनजीओ है MESCO, Modern Education Social and Cultural Organisation. ये ऑर्गेनाइजेशन जो है पिछले तिरपन साल से मुंबई में काम कर रहा है। हमारे पास भी जो है हम कम से कम चार हज़ार से बच, ज़्यादा बच्चों को हम स्कॉलरशिप्स देते हैं। प्लस एडॉप्शन स्कीम में हमारे पास 500 से ज़्यादा बच्चे, 530 बच्चे हैं अभी फ़िलहाल, जिन्हें हम टोटल एजुकेशन सपोर्ट देते हैं। आप अपने साथ यंगस्टर्स को जोड़िए, यंगस्टर्स को जोड़िए, उन्हें इन्वॉल्व कीजिए काम करने में और उन्हें मोटिवेट कीजिए, क्योंकि इदारा है ये, एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसको आगे बढ़ाने के लिए लोगों की ज़रूरत है। हम रहेंगे तो हमारे यहाँ पे अभी हमने एडवाइजरी बोर्ड भी बनाया है, तो एडवाइजरी बोर्ड पे हमारे ये जो रिटायर्ड मेंबर्स रहेंगे वो हमेशा एडवाइजरी बोर्ड पे रहेंगे। इतना डिमांड स्कूल के लिए कि अभी हमें 80 बच्चों को एडमिशन देना है तो कम से कम 800 से ज़्यादा एप्लीकेशंस आते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ सब कंप्लायंसेज है, हम लोग कोई भी इलीगल काम नहीं करते और इसीलिए शायद हम लोग पीछे पीछे रह जाते हैं कंस्ट्रक्शंस के मामले में। स्कूल का जो होता है, जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है ना रिक्रूटमेंट की, एग्जैक्टली हम वही फॉलो करते हैं गवर्नमेंट क्वालिफिकेशन स्कूल्स के लिए। तालीम के ज़रिए ही हम हमारी किस्मत में जो लिखा है उसे और उससे और अच्छा भी अचीव कर सकते हैं। हमारे रिपोर्ट में ही पूरा बैलेंस शीट दे देते हैं कि हमने पास पैसा कहाँ से जमा किया, कहाँ खर्च किया। सबसे पहले खुदा का खौफ होना चाहिए। जिसके दिल में खुदा का खौफ हो कि ये पैसा तुम्हें दिया जा रहा है, इट्स अ ट्रस्ट। ट्रस्ट का मतलब क्या होता है? भरोसा। काम करना है तो अच्छे से करो, प्रोफेशनली करो, नहीं तो फिर मत करो। टाइम वेस्ट मत करो, अपना भी और दूसरों का भी। अस्सलाम वालेकुम। सिर्फ यहाँ पे ही नहीं, आप हमारे वेबसाइट पे भी जाके देख सकते हो, आपको सब डेटा मिलेगा। Ninad, for your information, Ninad सुन नहीं रहा है अभी तो <laughs> I said you can get all our information on our website also. इससे भी आगे we have a data management system which is going to be soon integrated with a website so that even our beneficiaries and our donors can check their contribution to the organization throughout as many years they want. Okay, and also, so we have a full plan in place for our data management system. क्योंकि आप लोग वो सब टर्म समझेंगे, इसलिए मैं आपको उसी टर्म में बता रहा हूँ।
एनजीओ का नाम, हमारा एनजीओ है MESCO, modern education social and cultural organisation. ये ऑर्गेनाइजेशन जो है पिछले तिरपन साल से मुंबई में काम कर रहा है। अब यस, तिरपन साल से, 53 years it has been working and I don't know how Ninad missed the organisation. जब उन्होंने बोला कि सीएसआर में उन्होंने चेक किए और उनको ऑर्गेनाइजेशन से मिले नहीं, सिर्फ दो ही मिले, तो I was really surprise कि mesco कैसा नहीं मिला उन्हें, कि जबकि वेबसाइट पे सब चीज़ें अवेलेबल है, तो मतलब इनके सर्च करने में भी कहीं पे कुछ ना कुछ लैक्यूना है। <laughs> क्योंकि अभी किस तरह से उन्होंने एनजीओ सर्च किया पता नहीं। तो ये mesco जो है, MESCO modern education social and cultural organisation, मैं उस ऑर्गेनाइजेशन का प्रेसिडेंट हूँ और ये हमारे एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है एहसान सर हमारे साथ में हैं, और मैं खुद इस ऑर्गेनाइजेशन से पिछले तीस साल से जुड़ा हूँ। तो और ये मेरा पैशन है। मैं तो खुद फुल टाइम लेक्चरर हूँ, एसोसिएट प्रोफेसर, कॉलेज में पढ़ाता हूँ और ये ट्रस्ट को संभालता हूँ एज अ ट्रस्टी। एंड हमारे पास सब स्कीम्स है, अलग अलग पोर्टफोलियोज है और हम एक proper as a business organisation इसे चलाते हैं। प्रॉपर सैलरीज देते हैं स्टाफ को भी अच्छी तरह से, अप्रेजल भी होता है, इंक्रीमेंट्स भी होते हैं, हमारे स्केल्स हैं रेगुलर बेसिस पे, जिस पे हमारे स्केल्स में ग्रेड्स है अलग अलग, अलग अलग लेवल के लिए, grade one, grade two, grade three, grade four, जैसे कि गवर्नमेंट स्टाफ में भी ग्रेड्स होते हैं और जिस तरह से स्केल्स बनाए जाते हैं वैसे ही स्केल्स हैं हमारे पास। और हमारे पास सभी डिपार्टमेंट में एक हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है और उसके अंदर काम करने वाले दूसरे लोग हैं, प्लस फील्ड में काम करने के लिए हमारे पास फील्ड वर्कर्स हैं और ये सभी जो है ये प्रोफेशनली पेड वर्कर्स है जिनको सही से तनख्वाह दी जाती है, वक्त पे दी जाती है। हमारे executive officer can vouch for it कि हम वक्त पे देते हैं सबको। और हम लॉकडाउन में भी, जब पिछले साल हमारे स्कूल हमारी जो चलती है क्रेसेंट में, कौसा में, हमारे कौसा के रिप्रेजेंटेटिव भी है, वो भी गवाही दे सकते हैं कि हमने टीचर्स की सैलरी हमने पे की थी लॉकडाउन में भी सभी को। और हमारे टीचर्स ने खुद वॉलेंट्रीली 15% अपनी सैलरी रिडक्शन के लिए वो, वो किया था, क्योंकि गवर्नमेंट ने 25% फी रिडक्शन की थी। तो फी रिडक्शन करने के बाद भी बच्चों की फीस नहीं आ रही थी, तो हमने उसके लिए भी फंड रेज किया और उसके लिए हमने क्राउड फंडिंग भी की थी बच्चों के लिए ऑनलाइन, जिसके ज़रिए काफ़ी बच्चों की फ़ीस का इंतज़ाम भी हुआ था और उसके वजह से हम हमारे टीचर्स को भी सही से पे कर सके।
और ये तो एक प्रोजेक्ट ऑलरेडी है, प्लस हमारे नर्सरी स्कूल्स, चौदह नर्सरी स्कूल्स जो स्लम एरियाज़ में चलते हैं, वहाँ पे भी एनरोलमेंट तो कुछ हुआ ही नहीं था बच्चों का, लेकिन हमारे टीचर्स और हमारे जो वहाँ के खालामाज है, इतने सालों से हमारे साथ जुड़े थे, तो हम उनका हाथ ऐसे ही नहीं छोड़ सकते थे। तो हमने उन्हें भी पूरी तनख्वाह दी थी और अल्हम्दुलिल्लाह इसी वजह से अल्लाह ताला ने हमें और नवाजा और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अच्छा खासा फ़ंड आया, जिसके वजह से हम कोई डेफिसिट में नहीं गए। और हमें जो भी हमें करना था, जैसे हमने हमारे स्टूडेंट्स के लिए भी, हमारे पास भी जो है हम कम से कम चार हज़ार से बच, ज़्यादा बच्चों को हम स्कॉलरशिप्स देते हैं। प्लस एडॉप्शन स्कीम में हमारे पास 500 से ज़्यादा बच्चे, 530 बच्चे हैं अभी फ़िलहाल, जिन्हें हम टोटल एजुकेशन सपोर्ट देते हैं। तो इन बच्चों को भी लॉकडाउन में हमारे काउंसलर्स और स्टाफ के थ्रू हर एक बच्चे को कॉल करके घर पे पूछा गया था कि आपकी क्या परेशानियां हैं, लॉकडाउन की वजह से आपके घर में क्या दिक्कतें आ रही है। तो कुछ लोगों को खाने पीने के लिए भी, क्योंकि सबकी नौकरियां चले गई थी, काफ़ी लोगों की नौकरियां चले गई थी, तो उस लिए उन बच्चों के घरों तक राशन तक पहुंचाया गया था। और जो बच्चे मतलब जिनके यहाँ हम नहीं पहुंचा सके थे, हमने उनके अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफ़र पैसे करवा दिए थे ताकि वो अपनी ज़रूरियात को पूरा कर सके। तो ये हम ये जो ngo चला रहे हैं, हाँ भाई, हमारे फाउंडर्स काफ़ी ज़ईफ़ हो चुके हैं, सबके सब 75 प्लस, और कुछ तो अल्लाह ताला को प्यारे भी हो चुके हैं, अल्लाह उनकी मगफ़िरत करे। और उन्होंने अपने लिए तो एक सवाब जारिया शुरू कर दिया है, क्योंकि जब उन्होंने शुरू किया था तिरपन साल पहले, तब वो सब कॉलेज में पढ़ने वाले यंगस्टर्स ही थे, लेकिन अपने साथियों के पास वो देखते थे कि कुछ लोगों के पास कॉपी किताबों की ज़रूरतें पूरी नहीं हो सकती थी, तो ये यंगस्टर्स ने मिलके ngo शुरू किया था 1968 में। और वहाँ पे जब शुरुआत हुई थी तो ओल्ड न्यूज़पेपर कलेक्शन, घर घर जाके जूने पेपर्स रद्दी उठाते थे, और हमने भी खुद किया है। प्रोफेसर होने के बावजूद घर में जब जाते थे कलेक्शन के लिए, लोग पूछते थे आप क्या करते हो, तो हम बोलते हम कॉलेज में पढ़ाते हैं। तो लोग एकदम सरप्राइज हो जाते आप कॉलेज के प्रोफेसर हो के रद्दी जमा करने आ रहे हो घर पे। हाँ, कौम के लिए कुछ करना है तो कर सकते हैं ना, उसमें क्या है। जब हमारे जब हमारे फाउंडर मेंबर्स ने, जब उन्होंने कलेक्शन किया है, घर घर जाके रद्दी जमा की है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हम क्यों नहीं कर सकते?
प्लस रमज़ान के महीने में जब बकरीद का वक्त होता था और रमज़ान में भी ज़कात जमा करने के लिए रात के हम लोग देखते थे हमारे फाउंडर मेंबर्स कितनी देर देर तक रात तक कांटेक्ट कर रहे, लोगों को फॉलो कर रहे ज़कात के लिए। तो वो जज्बा हम में भी आया। हम भी रात को ग्यारह ग्यारह बारह बारह बजे तक घरों पे जाते रहते ज़कात जमा करने, क्योंकि लोगों के पास वक्त वैसे ही रहता था कि ईशा के बाद आओ, फजर के बाद तो कोई मिलता नहीं था, ज़ोहर के बाद सोते रहते, शाम के वक्त जाओ तो इफ्तारी की तैयारी रहती है, तो करना क्या है, जब बुलाते हैं तब जाते जाते थे हम लोग रात को ग्यारह ग्यारह बारह बजे बजे तक भी जमा करते थे। फिर कुर्बानी के वक्त हम खाले भी जमा करते थे। सभी लोग अपने घरों में ईद मनाते थे, हम रस्तों पे ईद मनाते थे। कुर्बानी के लिए खाल जमा करने के लिए फजर जहाँ जमा करना है एरिया में, उस एरिया में जाके ईद की नमाज अदा करते थे। चाय पिए नहीं पिए, शिरकुमा वगैरह कुछ हमने देखा ही नहीं कुर्बानी के वक्त, या कुछ भी मीठा नहीं देखा। हमारे साथ साथी है, हमारे पांच लोग साथ में और आए हुए हैं, सभी लोगों ने काम किया है। सुबह सुबह में ही निकल जाते थे घर से, जो एरिया में जाना है वहाँ जाके वहाँ पे नमाज़ पढ़ते ईद की। और इमीडिएटली, क्योंकि कुर्बानी का मसला भी ऐसा रहता था जो पहले पहुँचा उसे मिलेगी खाल, तो वो भी हम लोग जाके जमा किए। पूरा दिन अपने कपड़े खून में रंग जाते थे पूरे के पूरे खालो उठा के, और रात तक हम करते ही रहते थे। तो ये सब हमने देखा हमारे सीनियर्स को करते हुए, इसीलिए हमें भी जज्बा आया। और हमारे अभी जो है बच्चे, हमारे ट्रस्ट में ऐसी पॉलिसी नहीं है कि जो है वो बैठा है वहीं पे कुर्सी पे चिपक के, नहीं। हमारे यहाँ पे ऐसी पॉलिसी है कि हम नए लोगों को हम लेते हैं एज अ ट्रस्टी ट्रस्ट पे। तीन टायर सिस्टम है हमारे यहाँ पे इंडक्शन का भी एज अ ट्रस्टी। हम लोग हमारे स्टूडेंट्स को एनकरेज करते हैं पहले वॉलंटरी सर्विसेज के लिए। जो वॉलंटियर्स हमारे साथ जुड़ते हैं फिर उन्हें हम पोर्टफोलियो कमेटी के साथ अटैच करते हैं। जैसे कि जनरल रिलीफ पे है, रिलीफ फॉर पॉवर्टी में राशन डिस्ट्रीब्यूशन है, सेविंग मशीन डिस्ट्रीब्यूशन है, मेडिकल स्कीम है, नर्सरी स्कीम्स है, एजुकेशन के स्कीम्स है। तो हम हमारे स्टूडेंट्स को भी, जो एक्स स्टूडेंट्स हो चुके हैं अभी, जो सेटल हुए हैं, तो उन्हें भी जोड़ देते हैं साथ में। पोर्टफोलियो में रह के सीखते हैं वो कि काम कैसे किया जाता है। फिर ये बच्चों का जज्बा देख के हम उन्हें फिर सब कमेटी में लेते हैं। सब कमेटी में कम से कम दो साल की उन्हें ग्रूमिंग होती है एग्जीक्यूटिव बोर्ड के साथ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के साथ में। फिर उसके बाद जब देखते हैं कि हाँ ये बच्चे हैं ये और ये जो है एलिजिबल हैं, उनमें जज्बा है काम करने का, ये कर सकते हैं, और जज्बा तो ऑटोमेटिकली आ जाता है। जैसे हमें जज्बा आया हमें सीनियर्स को देख के, तो वैसे यंगस्टर्स में भी जज्बा आ ही जाता है। तो ये जज्बा पैदा करना बहुत ज़रूरी है। तो ये एन जी ओज़ जो अभी हैं यहाँ पे, मैं उनसे यही गुजारिश करूँगा कि आप अपने साथ यंगस्टर्स को जोड़िए।
यंगस्टर्स को जोड़िए, उन्हें इन्वॉल्व कीजिए काम करने में और उन्हें मोटिवेट कीजिए। अभी हम जब चिपलून में गए थे फ्लड रिलीफ के लिए भी, तो वहाँ पे हमारे यंगस्टर्स हमने देखे इतने सारे यंगस्टर्स वहाँ जो काम कर रहे थे फील्ड में वो यूथ थे, ज़्यादा करके जो नौजवान जो थे बच्चे, वो इतना जज्बा था। बस उनके साथ थोड़े देर बैठ के हमने वक्त एक दो घंटा गुजारे बात करने में, तो उनमें तो और जज्बा बढ़ गया कि नहीं हमें ये भी करना है, हमें ऐसा भी करना है, हमें ये भी करना है। फिर हमने उनको बताया कि एमडीसी भी क्या होता है, स्कॉलरशिप्स क्या होती है, हम कैसे काम करते हैं। फिर वहाँ पे हमने उनको बताया कि आप एक टीम बनाओ, तो उन्होंने हेल्पिंग हैंड्स के नाम से एक नई टीम बना दी। पच्चीस बच्चे इमीडिएटली जुड़ गए उसके साथ में, वर्किंग कमेटी बनाई उन्होंने और अभी उसको भी वो रजिस्टर करने वाले हैं। तो हमारे लिए ज़रूरी ये है कि हम नेक्स्ट जनरेशन के लेवल से कैसे लोगों को मोटिवेट करके हमारे साथ जोड़े और उन्हें फिर आगे लेना है। तो mesco में भी अभी जो ट्रस्टीज़ है, तो हमारे पास ट्रस्टीज़ ऐसे भी है जिन्होंने mesco से फ़ायदा लिया है, क्योंकि उस वक्त वो ज़कात के हकदार थे, उन्होंने ज़कात के पैसों से अपनी तालीम पूरी की है, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उन्हें नवाजा है, तो वो mesco की मदद करते हैं, प्लस mesco में वक्त देते हैं और अभी वो ट्रस्टीज़ भी है हमारे यहाँ पे। तो ट्रस्टीज़ एक बेनिफिशरी ट्रस्टी भी बना है और ऐसे ही ये सिलसिला आगे जाएगा, क्योंकि ये mesco जो है ये किसी का अपना खुद का अकेले का अदारा नहीं है, ये रजिस्टर्ड पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है और ये ट्रस्ट का काम आगे बढ़ना है और इसको आगे बढ़ाने के लिए नए खून की ज़रूरत है और हर ऑर्गेनाइजेशन में नए खून की ज़रूरत है, क्योंकि कई जगह पे ऐसा होता है जो ट्रस्टी है वो हमेशा के लिए ट्रस्टी रह जाते हैं। अभी हमारे वॉलंटियर्स, अभी जो हमारे जो कमेटी मेंबर्स में भी है, जो हमारे सबसे active committee member doctor Mohammad Abbas Khatkhate, जिन्होंने फाउंडेशन उसका ले किया था, अब वो खुद अपने आप से वॉलंटरीली रिजाइन करके बोले नहीं मैं अभी हटता हूँ पीछे, आप लोगों को आगे लेके जाना है ट्रस्ट को, तो अभी हमें रिलीव करो। लेकिन हम कहते नहीं आप कैसे जा सकते हो, लेकिन नहीं बस उनका है कि नहीं, क्योंकि ट्रस्ट फिर आगे कैसे बढ़ेगा, क्योंकि इदारा है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसको आगे बढ़ाने के लिए लोगों की ज़रूरत है। हम रहेंगे तो हमारे यहाँ पे अभी हमने एडवाइजरी बोर्ड भी बनाया है, तो एडवाइजरी बोर्ड पे हमारे ये जो रिटायर्ड मेंबर्स रहेंगे वो हमेशा एडवाइजरी बोर्ड पे रहेंगे। तो एडवाइजरी बोर्ड पे गाइडेंस के लिए, रहबरी के लिए ये हमें हमेशा साथ देंगे वहाँ पे। तो ये ऐसा हमारा जो सिलसिला है ट्रस्ट का चल रहा है। अभी हमारे पास एक बहुत बड़ा स्कूल का प्रोजेक्ट सामने खड़ा है, जो मुंब्रा में ही हम दूसरी स्कूल कायम कर रहे हैं। वहाँ पे कौजा मुंब्रा एक जो एरिया है जहाँ पे जो अब बहुत गरीब तबका रहता है मुंबई में वहाँ पे। और अभी समझो वहाँ पे काफ़ी डेवलपमेंट्स हो रहे हैं और अच्छे लोग भी आ रहे हैं, लेकिन मुमरा कौसा के एरिया में हमने जब एक स्कूल, हमने जो प्लॉट लिया था स्कूल बनाने के लिए, तो बाजू में ही एक स्कूल थी, तो वो स्कूल वाले नहीं चाहता था कि हमारी स्कूल आए। चौदह साल तक हम लिटिगेशन में थे, एक के ऊपर एक वो केस किया जाता था प्लॉट के ऊपर कि आगरी का प्लॉट है, ये ऐसा प्लॉट है, वो वैसा प्लॉट है, झूठे झूठे केसेस डाल डाल के चौदह साल। कल जैसा बता रहे थे कि तेरह साल तक का आपको आजमाइश होगी आपकी, तो हमारे साथ तो चौदह साल, जैसे चौदह साल का वनवास हुआ था वैसे ही हमारे साथ भी वैसे ही हुआ। चौदह साल तक प्लॉट होके भी हम कुछ नहीं कर पाए। तो वहाँ पे रेंटल बेसिस पे स्कूलों को हमने दुकानों में चलाया और उस दुकानों में रेंट पे लिए हुए दुकानें थे और फिर दूसरे दुकानों पे लेके स्कूलों को चलाया। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी आप देखोगे यूट्यूब पे आप जाके mesco एजुकेशन सोसाइटी टाइप करके देखोगे क्रेसेंट स्कूल, तो आपको दिखाई देगी कि इतनी खूबसूरत इमारत। ये तो अल्लाह ताला ने ही नवाजा, हमें तो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि इतनी बड़ी इमारत हम कैसे खड़े करेंगे, लेकिन अल्लाह की मदद आई, एक इमारत खड़ी हो चुकी। लेकिन वहाँ इतना डिमांड स्कूल के लिए कि अभी हमें अस्सी बच्चों को एडमिशन देना है तो कम से कम आठ सौ से ज़्यादा एप्लीकेशंस आते हैं। पहले तो लाइन ऐसी लगती थी कि और प्रीवियस डे नाइट से जाके लोग खड़े रहते, लाइन लगा देते। हसन मुलानी गवाह है उसके, वहाँ के ही रहने वाले हैं वो। यस, और कितनी मुश्किल से एडमिशन मिलता है उस स्कूल में, क्योंकि हमने उस स्कूल का भी स्टैंडर्ड मेंटेन किया। It is said to be the best paid school in Mumbra for teachers, and the quality भी जो उसकी है मेंटेन, क्योंकि जब करो तो अच्छे से करो, नहीं तो मत करो। काम करना है तो अच्छे से करो, प्रोफेशनली करो, नहीं तो फिर मत करो, टाइम वेस्ट मत करो अपना भी और दूसरों का भी। तो ये चीज़ है कि स्कूल वहाँ पे अभी एक चला रहे थे तो उसमें डिमांड इतना कि जब टीएमसी का जब नया प्लॉट निकला, रजिस्ट्रेशन हुआ, तो वहाँ पे भी प्लॉट की रिजर्व प्राइस, हालांकि प्राइस इतनी नहीं थी, लेकिन टीएमसी में जब टेंडर्स फ्लोट होते हैं तो अभी एक इंसान ऐसा था कि उसने चार पांच टेंडर्स फ्लोट कर दिए अपने अपने अपनी मर्जी से प्राइसेस डाल के, उसके वजह से दूसरे एनजीओ को तकलीफ पड़ गई। तो हमने उसके लिए भी फ्लोट किया था टेंडर, लेकिन हमारे और उसके बीच में काफ़ी फ़र्क था। तो हमारा जो टेंडर था वो सवा करोड़ का था और उनका टेंडर था सवा तीन करोड़ का। और जब उसके टेंडर सब कुछ जगह पे थे, सब जगह पे, तो गवर्नमेंट ने कहा टीएमसी ने कि नहीं, आपको फिर उसको मैच करना पड़ेगा, क्योंकि अभी उसने हाईएस्ट दिया है और उसको फिर एक ही अलॉट कर सकते थे प्लॉट। ये टेंडर्स का सिस्टम होता है स्कूल का, आपके लिए इंफॉर्मेशन के लिए, क्योंकि क्या होता है कि जब भी रिजर्व प्लॉट के टेंडर्स फ्लोट किए जाते हैं गवर्नमेंट के, तो उसमें आपको भी टेंडर भरना होता है। तो किसी ने अगर एक से ज़्यादा भर दिया है तो पहले उसे पूछा जाता है कि आपको कौन सा प्लॉट चाहिए। एक ही प्लॉट देते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन को, तो उसको प्लॉट एक देने के बाद में उसने क्या किया, खुद को तो एक प्लॉट ही चाहिए था, लेकिन सब प्लॉट की वैल्यू उसने बढ़ा दिया। अभी ये हो सकता है कि किसी की चाल भी हो सकती है प्राइजेस बढ़ाने के लिए। तो फिर क्या हुआ कि हम तो, हमारी गुंजाइश ही नहीं थी कि हम इतना तीन करोड़ सवा तीन करोड़ कहाँ से लाएंगे इमीडिएटली पैसा देने के लिए। तो फिर हमने कहा नहीं हमसे तो नहीं होगा। तो उन्होंने कहा ये प्लॉट अच्छा है। फिर हमने काफ़ी लोगों से कंसल्ट किया, तो उन्होंने कहा नहीं आप लोग उनसे टाइम मांगिए। तो हमने उनसे पाँच साल का टाइम मांगा कि हमें पाँच साल का वक्त दीजिए ये पैसा जमा करके भरने, क्योंकि हम इतना पैसा एक साथ तो नहीं जमा कर सकते। मुश्किल था क्योंकि हमारा जो mesco एजुकेशन सोसाइटी जो ट्रस्ट चल रही है, जो ट्रस्ट वो डेफिसिट में ही हमेशा रहता है, क्योंकि टीचर्स की तनख्वाह देनी है, फीस आती नहीं है, तो हर साल वो तकलीफ रहती थी। फिर बाद में जब ये मौका आया सामने ट्रस्ट का, तो हमने फिर दूसरे ट्रस्ट से, मुंबई के लोकल ट्रस्ट से बातचीत की कि कहाँ से फंड हो सकता है कैसे नहीं। तो वहाँ के हमारे रोगी चैरिटीज़ ट्रस्ट बॉम्बे में जो है, वो भी बॉम्बे का काफ़ी पुराना ट्रस्ट है, तो उनके पास से हमें फिर कमिटमेंट मिला कि ठीक है हम आपकी मदद करेंगे प्लॉट लेने में। तो फिर हमने फिर पहल की और फाइव इंस्टॉलमेंट्स के लिए वहाँ के कमिश्नर जो थे, आईएएस थे, असीम गुप्ता साहब, हमें नाम भी उनका याद है, अभी तो वो नहीं है वहाँ, लेकिन असीम गुप्ता साहब थे। तो उन्होंने फिर कहा कि उनसे जाके मुलाकात की, तो उन्होंने कहा ठीक है हम आपको पाँच साल का वक्त देंगे, आप पाँच साल में पाँच इंस्टॉलमेंट में पे कीजिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह वैसे कर करके हमने पेमेंट तो किया है। अभी जब कंस्ट्रक्शन का वक्त आया तो इनिशियली तो जो कॉस्ट था कंस्ट्रक्शन का कुछ तेरह चौदह करोड़ का ऐसा आ रहा था। कंस्ट्रक्शन शुरू करने के बाद लॉकडाउन लग गया। सभी को पता है कि लॉकडाउन में सब चीज़ रुक गई थी, काम सब काम रुक गए थे, परमिशंस रुक गए। लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद भी परमिशंस के लिए, सीसी के लिए, प्लिंथ वर्क के सर्टिफिकेशन के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ सब कंप्लायंसेज है, हम लोग कोई भी इलीगल काम नहीं करते और इसीलिए शायद हम लोग पीछे पीछे रह जाते हैं कंस्ट्रक्शंस के मामले में। नहीं तो मुंब्रा में तो ऐसे रातों रात ऐसे बिल्डिंगें खड़ी हो जाती है कि पूछो मत। तो हम क्योंकि इंस्टीट्यूशन है, इंस्टीट्यूशन को हम इलीगली नहीं करना चाहते थे, तो वहाँ पे प्लिंथ वर्क का सर्टिफिकेशन के लिए फिर से उन्होंने एक साल निकाल दिया। तो एक लॉकडाउन का साल और एक साल प्लिंथ के काम के लिए सर्टिफिकेशन के लिए, और हमारे कीमतें तो आपको मालूम है, स्टील महंगा, सीमेंट महंगे, सब कुछ। तो ये जो कॉस्ट था प्रोजेक्ट का, अभी उसका कॉस्ट है थर्टी करोड़ रुपीस। थर्टी करोड़, तेरह करोड़ कहाँ था और तीस करोड़ कहाँ आ गया। तो अभी इंक्लूडिंग ऑल फर्नीचर, फिक्सचर सब कुछ करने के लिए तीस करोड़, और हमने टारगेट किया था कि नेक्स्ट जून में उस स्कूल को शुरू करना है, लेकिन हम हिम्मत नहीं हारे हैं। तीस करोड़ में से हमें एटलीस्ट कमिटमेंट अभी तक जो है चौबीस करोड़ का तो कमिटमेंट आ चुका है हमारे पास।
बस छः करोड़ की और ज़रूरत है। अब ये छः करोड़ अल्लाह ताला किसके ज़रिए कहाँ से दिलाएगा पता नहीं है। कोशिशें तो जारी है, हम काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस को अप्रोच किए हैं। कल भी हमारी बात हुई कि वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन के साथ एक मुलाकात हो जाए, ताकि उनके पास भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बहुत नवाजा है उन्हें, और हम तो पहले कर पाते थे ये, लेकिन अभी जो कॉस्ट इतना बढ़ गया है कि अभी वो छः करोड़ का भी डेफिसिट सामने पड़ा हुआ है। इंशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, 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 जज़ाकल्लाह। जी जी जी, नहीं रूबरू होती है तो अल्हम्दुलिल्लाह, जी जी, क्योंकि अभी हमें जून में स्कूल शुरू करना है, तो अब जब तक मई में अगर सब काम शुरू खत्म हो ख़त्म हो जाएगा तो, क्योंकि अगर ये साल अगर हमने परमिशन नहीं ली गवर्नमेंट से तो फिर हमें और एक साल के लिए रुकना होगा। फिर वो क्या होगा कि ये सब पीछे चला जाएगा शेड्यूल, और जो बच्चे जो फ़ायदा उनको बच्चों को पहुंच सकता था वो नहीं पहुंच पाएगा। तो अब ये दो डिवीज़न का स्कूल है, हर फ्लोर में इसके जो कंस्ट्रक्शन एरिया है बारह हज़ार स्क्वायर फीट पर फ्लोर, पाँच माले की ये इमारत है विथ ऑल मॉडर्न फैसिलिटीज़। इसमें हमारे यहाँ पे बेसमेंट में और फर्स्ट फ्लोर पे स्कूल ड्रॉप आउट्स के लिए वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर भी हम शुरू करने वाले हैं। वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर वो भी हमारे फादर एग्नल फादर एग्नल पॉलिटेक्निक के साथ हमने टाई अप किया है और पिछले पंद्रह साल से उनके साथ में हमारे वोकेशनल सेंटर चल रहे हैं, लेकिन शॉप्स में ये भी। तो अभी नई बिल्डिंग में हमने तय किया है कि एक फ्लोर हम पूरा वोकेशनल ट्रेनिंग, क्योंकि ड्रॉप आउट्स को भी उतना ही हक बनता है एक अच्छे इंस्टीट्यूट में जाके पढ़ने का। और मुमरा कौसा के एरिया में ड्रॉप आउट्स बहुत है और जिन्हें पढ़ना लिखना नहीं है लेकिन उन्हें कुछ सीखना है। हमने लोगों को रस्तों पे से पकड़ पकड़ के लाके उन्हें सिखाया है, इलेक्ट्रिशियन का कोर्स, वायरमैन का, एसी रेफ्रिजरेशन का कोर्स हमने सिखाया है। ये हमारी स्कूल की नई बिल्डिंग है, ये नई बिल्डिंग है स्कूल की। और ये जो है हमारी पुरानी स्कूल है, क्रेसेंट स्कूल। ये हमारी पुरानी स्कूल की बिल्डिंग है। तो ये पुरानी स्कूल की जो बिल्डिंग है वो तकरीबन दो एकड़ ज़मीन है। उस एक दो एकड़ ज़मीन में ये स्कूल का स्ट्रक्चर, स्कूल की इमारत खड़ी है। और अभी जो नई जो बिल्डिंग है जो स्कूल की, वो एक सवा एकड़ की ज़मीन है, टीएमसी के सवा एकड़ ज़मीन में प्लॉट में खड़ी हो रही है। तो टोटल कंस्ट्रक्शन पाँच माले का है। और बस आप सबसे गुजारिश है कि दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला बस इस प्रोजेक्ट को भी आ, कामयाबी दे और जल्द से जल्द इसके जो फंड्स की रिक्वायरमेंट है हम सब कोशिश कर रहे हैं। मार्केटिंग हमने प्रोफेशनल एजेंसीज़ को हायर की है मार्केटिंग वाली, जो हमारे लिए अभी, क्योंकि अभी छः सात करोड़ अचानक से आ गया तो क्या करेंगे।
सिर्फ हमें हमारे पास अभी सौ दिन का और टारगेट है कि मार्च थर्टी फर्स्ट के पहले हम कोशिश करेंगे कि हम इमीडिएटली फंड रेस करें। तो हमने भी एक टारगेट बनाया है, एक टाइमलाइन बनाए हैं कि हमें ये काम यहाँ करना है, ऐसे करना है। फेसबुक्स पे, इंस्टा पे, हमारे पास सब जगह पे हमारा प्रेजेंस है अल्हम्दुलिल्लाह। आप स्टाफ रिक्रूटमेंट स्कूल का जो होता है, जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है ना रिक्रूटमेंट की, एग्जैक्टली हम वही फॉलो करते हैं गवर्नमेंट क्वालिफिकेशन स्कूल्स के लिए। और हमारे स्टाफ के लिए हर पोस्ट के लिए जैसे ग्रेड वाइज गवर्नमेंट में होता है वैसे हमने कर रखा है गवर्नमेंट के ग्रेड के हिसाब से grade one, grade two, grade three, grade four. तो ग्रेड फोर में तो दसवीं बारहवीं पास भी होगा तो चल जाएगा, ड्राइविंग आती है तो बहुत अच्छी चीज़ है, इलेक्ट्रिशियन का कुछ काम आता है तो और अच्छी चीज़ है। तो ऐसे हुनर वाले लोग जो है हम उनको ग्रेड फोर से भी रिक्रूट करते हैं। और क्लरिकल पोस्ट पे, प्रोग्राम असिस्टेंट के पोस्ट पे हम मिनिमम ग्रेजुएट्स रखते हैं, ग्रेजुएट्स कम से कम ग्रेजुएट्स। और आप हमारे एनुअल रिपोर्ट खोल के देखेंगे, mesco की रिपोर्ट भी एक ज़रा दे दीजिए वहाँ से। तो एक रिपोर्ट mesco की आप अगर खोल के देखेंगे तो हमने ग्रेड वाइज सैलरी का भी रेंज उसमें लिखा है कि हम कितनी सैलरी कौन से रेंज में देते हैं, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंसी ज़रूरी है ऑर्गेनाइजेशन को क्रेडिटेबिलिटी लाने के लिए। तो इस एनुअल रिपोर्ट में आप अगर देखोगे तो हमारे ही रिपोर्ट में टोटल बोर्ड में कितने मेंबर्स है, किसने कितने मीटिंग अटेंड किए हैं, मीटिंग में हर मेंबर के सामने लिखा हुआ है, सैलरी की रेंज दी हुई है, निनाद चाहे तो यहाँ करीब में है तो देख सकता है, सैलरी स्लैब दी हुई है, कितने मेल्स कितने फीमेल्स उस सैलरी में है, पे में भी कितने लोग हैं ये रेंज में, सब चीज़ उसमें लिखी हुई है। क्योंकि ये भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है हमें अपने आप को क्रेडिटेबिलिटी अलायंस के नेटवर्क पे या गिव इंडिया के पेज पे रजिस्टर करने के लिए, क्योंकि ये जो है अवार्ड्स और रिकग्निशंस, हमें जो इतने सारे अवार्ड्स और रिकग्निशंस मिले हैं गिव इंडिया से, सम्मान से, गवर्नमेंट के लिस्ट में जो एनजीओज की लिस्ट बनाई गई थी सीएसआर के लिए, 47 एनजीओज को गवर्नमेंट ने मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के थ्रू अप्रूवल दिया था सीएसआर में फंड्स लेने के लिए। ऑल ओवर इंडिया 47 एनजीओज अप्रूव हुए थे, उसमें से महाराष्ट्र का mesco का नाम भी उस पेपर में था। और MESCO was the only organisation जो एक muslim ऑर्गेनाइजेशन जो है ministry of minority of minority affairs नहीं था वहाँ, तो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से भी क्लियरेंस हुआ। कितनी सारी इंक्वायरी हुई थी वहाँ पे हमारी, जो इंक्वायरीज इतनी आती है ना गवर्नमेंट की तरफ से कि पूछा मत। अभी भी नया एफसीआरए के लिए रजिस्ट्रेशन आया है, कितनी बार फ़ोन आ चुके अलग अलग डिपार्टमेंट से अलग अलग डिपार्टमेंट से इतनी बार फ़ोन आ चुके हैं कि तुम क्या करते हो, कहाँ कमाते हो, कहाँ कहाँ हो, कौन से ट्रस्ट में हो, तुम्हारे घर वाले क्या कर, हर ट्रस्टी को इंक्वायरी जाती है और चीफ फंक्शनरी को तो ज़्यादा ही रात दिन बुला के परेशान करने के। पुलिस स्टेशन से इंक्वायरीज, सीआईडी से inquiry, ministry of foreign affairs से इंक्वायरी, सब जगह से इंक्वायरीज। क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि ये जो नया रजिस्ट्रेशन सिस्टम निकला है उसमें हर एक को मजबूती से काम करना पड़ेगा, कमर कसनी होगी और काम करना होगा। हम तो हमारे रिपोर्ट में ही पूरा बैलेंस शीट दे देते हैं कि हमने पास पैसा कहाँ से जमा किया, कहाँ खर्च किया, साथ में ऑडिटर्स के कमेंट भी साथ में आ जाते हैं उसके अंदर कि हम क्या क्या कर रहे हैं। फिर लास्ट फाइव इयर्स में हमने क्या प्रोग्रेस किया है। तीन साल की बात करें तो हम तो पाँच पाँच साल का रिपोर्ट भी छाप देते हैं कि हम पाँच साल में कितने कौन से कौन से स्कीम पे पैसा कहाँ से आया वो भी लिखते हैं, इनकम एक्सपेंडिचर और डिटेल्स कि हमने कौन से स्कीम में हमने कितना कितना पैसा खर्च किया है उसकी भी डिटेल्स फुल इसमें है अल्हम्दुलिल्लाह। सो ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो हमारे सीनियर्स जो थे, जो जैसे कहा हमने डॉक्टर मोहम्मद अब्बास खटखटे, ये भी कॉलेज में पढ़ाते थे, प्रोफेसर थे माइक्रोबायोलॉजी के। मैं खुद उनसे इंस्पायर होके ऑर्गेनाइजेशन से भी जुड़ा, माइक्रोबायोलॉजी भी मैंने भी उसी लिए लिया क्योंकि उन्होंने समझाया था कि माइक्रोबायोलॉजी क्या चीज़ होती है क्या नहीं, क्योंकि मेरे लिए भी वो नई फील्ड थी। फिर बाद में हम जब साथ में कॉलेज में थे तब वहाँ पे एज ए वॉलंटियर जाते थे mesco में न्यूज़पेपर जमा करने के लिए। संडे, महीने में एक संडे हम देते थे न्यूज़पेपर कलेक्शन के लिए। फिर जब ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ, ग्रेजुएशन के वक्त भी हफ्ते में एक दिन मैं जाता था वहाँ पे mesco के ऑफिस में काम करने के लिए। काम करने मीन्स कुछ भी काम जो भी होगा, कुछ काम नहीं रहता तो उनके रजिस्टर्स होते थे ब्लैंक, खाली उस पर लाइन ड्रॉ करके देने का भी मैं वो काम करता था, क्योंकि रजिस्टर्स मेंटेन करने के लिए भी किसी न किसी की ज़रूरत होती है। तो काम करना था हफ्ते में एक दिन, और जिस दिन काम नहीं रहता था तो उस दिन हम कुछ नहीं तो रजिस्टर्स भी ले लेते थे ड्रॉ करने के लिए लाइन, क्योंकि हर साल नए नए रजिस्टर्स लगते थे स्कीम वाइज मेंटेन करने के लिए, तो हम वो भी करते थे। फिर ग्रेजुएशन के बाद जब पोस्ट ग्रेजुएशन करने लगे तो हम वहाँ पे शाम के वक्त पार्ट टाइम जॉब भी करते थे करियर गाइडेंस का, part time three to six, I mean वहाँ पे शाम के वक्त भी हम रहते थे छः बजे के बाद। फिर उसके बाद मैं नाइन्टी फाइव से जब मुझे फुल टाइम जॉब मिला कॉलेज में, तो फिर मैंने कहा कि नहीं मैं अभी वॉलंटरी पूरा काम करूँगा, मुझे कुछ कंपनसेशन नहीं चाहिए। नहीं, हमारे यहाँ क्योंकि वॉलंटियर्स को भी जो पेपर कलेक्शन वगैरह करते हैं उनको भी कंपनसेशन दिया जाता है, क्योंकि दिन भर बेचारे बाहर काम करेंगे और आप उनको कुछ भी नहीं दोगे तो ज़रूर ये गलत बात है। तो हम उनको भी पे करते थे, मतलब अलाउंस दिया जाता था कि खाने पीने के लिए बाहर से कुछ ना कुछ तो खाए, दिन भर बेचारे काम करेंगे तो दिया जाता था। फिर 95 से मैंने कहा नहीं मुझे कोई भी अलाउंस नहीं चाहिए क्योंकि अब मुझे सैलरी मिल रही है, अब मुझे जॉब मिल गया है। तो 95 से वॉलंटरी बेसिस पे अल्हम्दुलिल्लाह हम इदारे से जुड़े हुए हैं और काम कर रहे हैं। और यही हमारा सिर्फ अभी एक एक और कोशिश हमारी है कि एक और एक अच्छा इंस्टीट्यूशन आ जाए मुमरा कोसा में, ताकि वहाँ के कौम के बच्चों को फ़ायदा पहुँच सके। क्योंकि तालीम के ज़रिए ही तालीम के ज़रिए ही हम हमारी किस्मत में जो लिखा है उसे और उससे और अच्छा भी अचीव कर सकते हैं। मैं कहूँगा आप उससे और अच्छा, क्योंकि किस्मत में तो लिखा है जो है वो मिलेगा ही तुम्हें, लेकिन हो सकता है कि हम दूसरों की किस्मत भी बदल सके, क्योंकि हम अगर सीखें हम दूसरों को गाइड सक, कर सकते हैं। गाइडेंस बहुत ज़रूरी है। तो अभी ये हमारी रिपोर्ट्स हर साल छपती है, ये लेटेस्ट एनुअल रिपोर्ट है हमारी। आपको ये रिपोर्ट हमारे वेबसाइट पे भी मिल जाएगी, तो आप ये कोशिश नहीं करेंगे हमें एक कॉपी दो, हमें एक कॉपी दो, ज़रूरी नहीं है। आपको हमारे वेबसाइट पे भी मिल जाएगी कॉपीज़, आप सॉफ्ट कॉपीज़ भी देख सकते हो, आपको पिछले तीन साल की भी मिलेगी कॉपीज़ उस पर, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा था कि हमें एक सिस्टमेटिकली काम करना है, और हम अगर अच्छे से काम करेंगे तो कोई भी कानून आए, कितने भी कानून आए, हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब हम में ट्रांसपेरेंसी है, पैसा कहाँ आ रहा है, हम कहाँ खर्च कर रहे हैं, उसका हिसाब किताब रखा जा रहा है, क्योंकि हमें सबसे पहले खुदा का खौफ होना चाहिए। सबसे पहले खुदा का खौफ होना चाहिए। जिसके दिल में खुदा का खौफ हो कि ये पैसा तुम्हें दिया जा रहा है, इट्स अ ट्रस्ट। ट्रस्ट का मतलब क्या होता है? भरोसा। भरोसा कि लोगों ने भरोसा करके तुम्हें पैसा दिया है, तो तुम्हें लोगों का भरोसा नहीं तोड़ना है। तो अगर आप खुदा का खौफ दिल में रख के अगर सही से काम करोगे कि हर पैसे का यूटिलाइजेशन करते होगे, सभी लोग करते हैं डेफिनेटली, लेकिन हम रिकॉर्ड नहीं मेंटेन करते। हम करते हैं लेकिन क्या होता है, हम रिकॉर्ड नहीं मेंटेन करते। अभी हमारे लिए ज़रूरी है कि हम रिकॉर्ड्स भी सही से मेंटेन करें, बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर आगे ट्रस्ट को काम करना मुश्किल होगा। क्यों मुश्किल होगा? हम सब बोलते हैं कि ऐसे कानून आया, ये कानून आया, वो कानून आया। कानून तो पहले से ही थे, सिर्फ इम्प्लीमेंट अभी हो रहे हैं। कानून तो सभी थे लेकिन इम्प्लीमेंट अभी हो रहे हैं स्ट्रिक्टली। तो कोई बात नहीं ना, आप कानून को देखिए क्या है क्या नहीं, और उसके हिसाब से आप काम कीजिए। सिस्टमेटिकली काम कर ही रहे हो तो थोड़ा सा रिकॉर्ड भी अच्छी तरह से मेंटेन कीजिए, तो कोई दिक्कतें नहीं आएगी। इंशाल्लाह सभी लोग कर सकेंगे। और फंड्स के लिए तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह देखो हमारे खुद बच्चे जो है अभी दुनिया भर में सेटल्ड है, हर कंट्री में है हमारे, तिरपन साल में मतलब बच्चे जगह जगह पे है। तो ये फंड्स जो आया है चौबीस करोड़ हम जो बोल रहे कमिटमेंट, तो ये ऐसे ही नहीं आया है, ये हमारे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स है, काफ़ी वेल विशर्स है, सब सेटल्ड है, तो अल्हम्दुलिल्लाह टच में है। और हम रिकॉर्ड रखते हैं कि हमारे एक स्टूडेंट्स भी कहाँ है। ये नहीं कि चलो पैसा दे दिया हो गया स्कॉलरशिप ख़त्म, बाद में कौन कहाँ पे है कुछ पता नहीं। हमारे पास तो अभी भी हमारे पास दस हज़ार से ज़्यादा बच्चों के डिटेल्स है, एक्स स्टूडेंट्स के कौन कहाँ सेटल्ड है, कौन से कंट्री में है और क्या कर रहा है।
तो इसके लिए हमें हमारा रिकॉर्ड मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है और सिस्टमेटिकली काम करना चाहिए। निनाद ने यहाँ पे हमारे आंखें खोली हैं अभी सभी ट्रस्ट की, तो निनाद जैसे ऑर्गेनाइजेशन ने आके सभी की आंखें खोली है। तो जब जागो तब सवेरा। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बने। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।